मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन प्रेस करें हम जा रहे हैं वैश्नो देवी दर्शन के लिए अभी हम सीधा यार्पोर्ट जा रहे हैं यहां हमारी फ्लाइट है from नू देली टू जम्मू की आज ही हम दर्शन कर लेंगे और कल हमारी रिटर्न फ्लाइट है हमारा काफी टाइम बचने वाला है क्योंकि कटरा से वैशन देवी हम हेलिकॉप्टर से जाने वाले हैं लेट्स बिगेन आर ट्रिप वेद जैमातादी को सब्सक्राइब करें देज हो तियाए टिया गारा की इपने अवाले षाया कत कर तेदा थे रख से अच्छाइब कर दे गारले कंशनके आएपने पध्यांगा जाएब देगे एक आपने गारगे कर ने आएपने बारी से बढ़निंग पास्ते हैं निकालना चाहते हैं चेकिन काउंटर पेज उसके 100 रुपीज चाहते हैं तो बेटा लिए आप यहीं से निकाल केज़ें इसना आप अपना PNR नमबर टाल के वोटिंपास दिकाल के लिए आपको यूज में चाहिब ना पाएं तो यहां में कभी आपका इंटरनेट या प्ला करोना के बाद भी फ्लाइट पूरी फुल है सभी ने मास्क लगा रखे हैं इनफेक्ट कई लोगों ने फेश शील्ड भी लगा अब हम सीधा होटेल जाएंगे और वहां से सीधा खेली पैट जाएंगे गाइस जम्मू एरपोर्ट से बाहर निकल के एक पेटल पंप है यहां पे एक प्रिपेड टैक्सी बूत है जहां पे आपको रिजनेबल रेट पर टैक्सी मिल जाएगी हमने अपने होटेल के टैक्सी यहां से बुक कर लिए हम होटेल पहुच गए है होटल का नाम है विराज सरोवर पोटी को यहां हम अपना समान रखेंगे और सीधा निकलेंगे कट्रा के लिए हम होटेल से निकल गए हैं अब हम सीधा जा रहे हैं सांजी चत हैली पैट हमें टू थर्टी रिपोर्ट करना है अल्रेड़ी वन फिफ्टी हो गया है हमें वन आवर पहले रिपोर्ट करना होता है लेट सी हम टाइन पर पहुँच पाते हैं की नहीं गाइस सांजी चत हैली पैड यहां से 65 किलो मेटर दूर है हम अलेड़ी लेट हो चुके हैं टेक आफ से एक घंटा पहले पहले पहुचना होता है तो टेक आफ साड़े तीन बजे का है हमको ड़े बजे तक महुचना है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि हमेशा दो हैं और काफी चैल पहल है तो बटी स्टिल परोना के गजर से काफी काम है पहले के मुकाबले तो यहां से हमका अजी कॉक्टन राइस पकड़नी है और इसमें देखने कितना टाइम लगता है तो उसके बारे आफ बग्रेट करेंगे है आफ जाए बग्रेट और देखने करेंगे तो यहां पर लोग दो अफिर देखने काफी वाई तो फैनली हम लोग है लिपड अज्ट पहुच गया है यहां आपकी आइडी शेक होगी और दू जो एंशूर कि आप लोग प्रिंट आउट लेकर आएं, जो का हैली पैट का टिकेट है, अदर्वाइज आपको बाफस कट्रा जाना पड़ सकता है, दोबारा प्रिंट आउट लेने के लिए. और गाइस उसमें प्रिंटाओ टिकट प्रिंटाओ लेकर आए तो बड़ इस्टिल मेक शूर कि जम्मू या कश्मीर यासी जगा पर अब हर डॉकमेंट कर प्रिंटाओ के पास हो क्यांकि यहां पर कुछ भी अगर कुछ शॉर्ट पड़ता है तो इतना इसी नहीं है में लैंड में जो जिस तरह से हम करते हैं तो इस तरह यहां इसी नहीं है से थी नहीं है जो प्रीफिक कर अब हो जो जो पंग शॉर्ट एम जैने की तो इस नहीं है हमारा सब वैरिफ्यकेशन हो गया है फिर वेइंग मसीन में ज यह चेक हो गया है अब भी हमें वेट करने को बोला गया है, हमें शटल से जाएंगी हैली पाइट तक and then within eight to ten minutes हम पहुँच जाएंगी रेशन देगी उल्ड़ पाइट नटली एक बाइट बाइट पाइट जाएंगी इस अब पाइट आपी पाइट जाएंगी जाएंगी इस चाम पाइट सब्सक्राइब करें और भेरव मंदिर के भी दर्शन कर आए हैं तो इच्छा एक्स्पीनिस राया है आप बताएं गाइज मैं आपकी आपक सवला देना चाहता हूं कि अजर आप हेलिकॉप्टर से जा रहे हैं या तो पैदल वापस आएं या हेलिकॉप्टर से ही वापस आएं क्योंकि जो खच्चर का सफर है वो चड़ते टाइम ठीक है बट उतरते टाइम इट्स वारी अनकॉंफर्टिंग और इन फैक्ट उसके जो चार्ज़स हैं 1650 रुपए पर खच्चर उतना मतलब हेलिकॉप्टर में उससे कम ही हो जाएगा आपका तो गाइस हम जम्मू एरपोर्ट पहुंच गए है तो मैं आपको बता दूँ कि यहां पे आपको किसी भी एरपोर्ट के मुकाबले 20% टाइम ज्यादा लगेगा क्योंकि यहां पे तीन लेवल की चेकिंग है क्योंकि एक सेंस्टेव एरपोर्ट है तो गाइस हमेशा जब भी जम्मू से आपकी फ्लाइट हो वेल इन टाइम पहुंचे ताकि आपकी फ्लाइट छूटने का चांस न रहे है हम न्यू डेली एरपोर्ट पहुंच गए हैं हमारी ट्रिप वाज अमेजिंग अब हम आपको अपनी ट्रिप की समरी बताएंगे इंक्लूडिंग आर एक्सपेंस ताकि अगर आप प्लान कर रहे हैं तो इससे आपको काफी हेल्प मिल सकें सब्सक्राइब करें एक चीज़ पर लिखे जाएगी कि वैशनोदेवी इसे लॉटे टाइम भूलकर भी खचर ना करें क्योंकि आपको वह ऐसे सी जगह पर ऐसे सी इंजरीज देगा कि आप कई दिनसर उस्ते लाजी करके ले जाएएंगे जिस अच्छा पैदल याजाएं जाद से अपकी पांस बोलेगी जाद से बाइन दर दो जाएगा हैं आप दो एक हम अपना वीडियो शमराइज कर लें ताकि आप सब को पदा चले कि हमारा कितना क्या खर्ट हुआ तो उस अकोर्डिंगा आप अपर प्रिप्लान कर से तो लेट्स बिगिन हमारा फ्लाइट एक्सपेंडिचर जो डाउं ट्रिप 35,000 तो जादा है क्योंकि हम नोगों ने शॉर्ट नोटिस पक्राया अब कम में पड़ेगा जम्मो से दिल्ली और दिली से जम्मो 5000 फाइब पड़ जाता है गर दो मैने यार एक मेने पहली बिकना है तो हमारा तो तका एक है और एक है तो हमने टेक्सी करें एरपोर्ट से होटल से कट्रा तक जहांसे आपको वैसन देवी कड़ाही होती है और जहांसे हमको हैलिकॉप्टर पकड़ना था तो वह हमको पड़ गया करीब तो उसके बाद हम होटल पहुंच गए हमने होटेल चूज किया था होटेल विराफ सरोवर को यह जम्मू में पड़ता है बट हम आपको सजेस्ट करेंगी अगर आप स्रिफ मावैशन देवी दर्शन के लिए तो आप कट्रा में स्टे करें वह आपको पास पड़ेगा हमारा क जो क्या है इसके लिए उपास क्या है कि एक सिर्फ कट्रा मे थो काशिते है अगर विराफ सरोवर को तो आप पर एबाध सर्फाइल देगता हमारा करें खरोट बटा दो हमें 08 उमने कि pe режим का अट्पर देखिन किया तो एक अट्राम थे तो आफे कि अमने続 और बोथ, प्लस टेस्स और 12 नून वहाँ चेकाउट था हमने से वन नाइट से किया और होटेल काफी अच्छा था उसके बारे में बताना चाहेंगे काफी सेंटाइजिशन कर रखा था उन्होंने कोवेट की ताइम हमें बिल्कुल भी अनाहजेनिक नहीं लगा इवन अवरी मोमेंट सेंटाइज दर रहे थे और साफ सपाई थी काफी गाइज उसके बाद हम लोग हम लोग हेलिकॉप्टर अतना पकडने के लिए प्रदा रेर रहे थे रश किया लिपाट में हमारे लग गये दो लोगों के वन वे ट्रिप के 3300 चाह सपास लग गए अपने साथ प्र वहाँ पर प्रिंट आउट के बिना आपको एंटरिनिंग मिलेगी तो फिर हमको हमको 2-3 मिनट की फ्लाइट में प्लाइट में जहां पर लैंड होता है हलिकॉप्टर वहाँ पहुचिए पिर उसके बाद करीब एक जड़ घंता हमने वॉक किया देन हमें दर्शन मिले काफी जगा हम लोगों को शुटिंग अलाओ की जैसे नंदर के बाहर हमने रिक्वेस्ट की कि हम थोड़ा सा शूट कतने तो उन्होंने अलाओ कर दिया तो थोड़ा सा हमने क्लिपिंग शेयर किया होगा अपने वीडियो में अच्छा एक्सपिरियंस रहा एविन हम तो सज़स्ट करेंगे अगर आपके पस ताइम नहीं है तो वेजिन वन मिने टू मिने आप ती रहा बहुंच जाएंगे काफी टाइम बचेगा है अपका फिर उसके बाद दर्शन किये हैं रहा अच्छे दर्शन मिले वहां काफी प्रम रश था रश इंफेक्ट था ही नहीं बहुती कम लोग थे क्योंकि मैं पहले भी वेशनदी वी जा चुकी हूहां इतना रश होता है इतनी भीड होती है कि ब एक ड्रशन किया हो जड़े दर्शन कि अवारे स्नैक्स होगा है वहां कि वहां पर है कुछ और आप इग्णम चाहते हो कुछ पोई ब्रेंड या काफी हाइजिनिक चाहिए तो वहां सागर रतना फुला हूँआ है वहां आप खा सकते है अफॉरडबल भी है और रीजनेव पे आपको मिल रहा है क्या काम है तो उसके बाद हमने डिसाइड किया था कि हम पैदल पैदल वाकिंग से पहुंचेंगी लिटालें के ताइम्स बाट उसमें बीड बिल्कुल नहीं थी कासी सुंचान सा लगा हमें यह लगा कि अच्छा एडिया नहीं है अंधेरा काफी हो तो नहीं वाले तो हमारे पीछे ही पढ़ गया है वह मतलब क्योंकि कोरोना के वज़े से वह लोग भी अलिम्प्लॉइड है इस टाइम हम लोग को हम लोग अच्छली हमारा प्लान था वैश्रोदेवी से बहरो मंदिल जाने का तो हम लोग बहरो मंदिल की तरह बढ़ने ल लिए अच्छर में हमारे वैश्रोदेवी मंदिल से बहरो मंदिल बहरो मंदिल से वापस इसमें लग जाए कई सोला सो पर पर संड वन साइड अगर आप केवल वैश्रोदेवी मंदिल से नीचे कट्रा पर जाते हैं तो आपको कम लगेंगे 900 यहाजार रुपर लगी हमको बहरो मंदिल ने जाके वापस लाया तो सोला सो पर पर संड वो सारा ओनलाइन इस सब तीरों के आपको प्रॉपर रसीड मिलती है वहां पर काउंटर बने हुए है रेट भी लिखे हुए है तो आप वहीं पर ही जाके पेमेंट करें और ऑफ दा रिकॉर्ड अलग से किसी को सब्सक्राइब लिखेंद उफ खरां पर अपड़ बने हुए है लग ऐसे जैसे पहले वैसंबेवी में क्या होता था आपको कीव में खड़ा होना पड़ा था था आपको यातरपर्ची कटवानाइब पर तेज वहां अधिन हेलीकॉप्टर फुबिम के लिए भी कापी लि वहां आपको free of cost व्यात्रपची आप करवा सकते हैं और हेलिकॉप्टर बुकिंगी आप नहीं ऑनलाइन करिए उसमें आपको options दिये रहेंगे schedule आप अपनी हिसाफ से बुक कर सकते हैं कब-कब अवेलेबर है उस according आप बुक करिए अपने हैं अपनी है तो बहतर है आप सुबह जल्दी स्टार्ट करें और चार बजे कवाल हमारे साथ कि उस तो इमना हेलिकॉप्टर बंद लो गया है तो हमें खचर से जाना पड़िया बट काफी दुर्गती होती है सोच लीजिए अगर आपको खचर से रेटर्णिंग में जाना है तो गाई सुबह जल्दी स्टार्ट करें हेलकॉप्टर से जाईए और हलकॉप्टर से आ जाईए या तो पैदल आ जाईए बट खचर से आप मुझे दो सो पर कम देदेना अपस ले जाने की अच्छा एक्स्पीरियंस रहा हमारा वह अच्छे से दर्शन हो गए हमारे और आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो गाईज लाइक करें शेयर करें और सब्स्राइब करें और स्टेट टून विज चैनल एंड वी बग आप कमेंट्स में जरूर शेयर करें आपका कोई भी सजेशन हो फीडबैक हो तो हम और इंप्रूब करेंगे तो स्टे तून थैंक्स वर वाचिंग बाबाई